नमस्कार जराहट गया इंदी में आप सभी के एक बार फिर से स्वाकते आए जानते हैं 11 सितंबर को जन्मिल लोगों का सुभाव आपका वविश्य आपके लिए क्या शुब है आपके लिए कौन से तारिक शुब है आपके लिए कौन से दिन शुब है कौन से साल सुब है आपके लिए ये शाल कैसा रहने वाला है आए जानते हैं विस्तार से हम आपको सबसे पहले जन्म दिन के सुब कामनाय देना चाहते हैं और आपको बताना चाहते हैं कि यदिया कुछ खरीदना चाहते हैं तो हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है वहां से जाके आप कुछ भी खरी सकती हैं आए जान लेती हैं 11 सितंबर को जन्में लोगों का प्रफिशेफल यदि आप 11 सितंबर के दिन जन्में हुए है तो आपका मूलांक दो कहलाएगा एक और एक आपस में जोडने से दो आता है इस तरहे आपका मूलांक भी दुक हला है इस मूलां को चंद्र गृए मनका कारक होता है आप अध्यातिक आप अत्यधिक भावुक वह्ति हैं आप स्वभाव के संकालु भी वहति दूसरों के दुख दर से आप परिशान हो जाती है यह आपकी कमजोरी है आप मांसिक रूप से तो स्वास्ते रहते ह है चंद्र घ्रह स्त्री घ्रह माना गया है आते आप अत्यंत कोमल सभाव के वैकती हैं आप में अभी मान तो जरावी नहीं होता चंद्र के समान आपके सभाव में उतार चड़ाव मिलता रहता है अगर आप जल्दबाजी को त्याग दें तो आप जीवने बहुत सफल हो सकते हैं आपके लिए जो शुब दिनांग होती हैं वे दो ग्यारा बीस और उनतीस है और जो आपके लिए शुब वर्ष दोजार सताइस दोजार उनतीस और दोजार चातीस है इन साल में आपका भागुदय भी हो सकता है आपके इस्ट देव भगवान शिव और बड़ुक भाय और सफेद रंग आये जानते हैं यह साल कैसा रहेगा लेखन से संबंदित मामलों में साफधानी रखने की जोट है बगएर देखी किसी भी कागज़ाद पर सिगनीचर ना करें किसी नए कार्रें योजनाओं की सुरुआत करने से पहले किसी बड़े और अनुबवगी शला देश्प्रभावसाली व्यक्ति भी रहें जैसे महत्मा गांदी अमिताब बचन और लाल बहादुर सास्त्री तो यह था ग्यारा सितंबर के दिन जन्में वैक्तियों कब अफिशेफल यदि आपको आज का यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको अधिक सदी कि लाइक क करें और यह आपने अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही सब्सक्राइब कर लें और घंटी को बटन पर जब्रूद दवाएं ताकि आने वारे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आ सके धन्यवाद